जय हिंद, जय भारत। युग दृष्टा भगत सिंह की अमर क्रांति यात्रा के बत्तीसवें पड़ाव पर आप सबका स्वागत है दोस्तों। पिछले वीडियो में आपने देखा कि वायसराय ने 1 मई 1930 को एक ऑर्डिनेंस जारी किया, जिसके अंतर्गत लाहौर हाईकोर्ट के तीन जजों का एक स्पेशल ट्रिब्यूनल बनाकर भगत सिंह और उनके साथियों को उनकी अनुपस्थिति में भी सजा सुनाने का प्रावधान कर दिया गया। हालात यह थे कि ट्रिब्यूनल के फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती भी नहीं दी जा सकती थी। असल में भगत सिंह की निरंतर बढ़ती लोकप्रियता से घबराई अंग्रेज सरकार सेंट्रल असेंबली से ऐसा कानून नहीं बनवा सकती थी जिसके द्वारा न्याय का यूँ सरेआम खून कर दिया जाए। यदि वो वीडियो आप नहीं देख पाए हो तो जरूर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आज बात करेंगे उससे आगे की। उस स्पेशल ट्रिब्यूनल के तीन सदस्य कौन थे? नंबर एक, जस्टिस जॉन कोल्डस्ट्रीम, जो इस ट्रिब्यूनल के प्रेसिडेंट भी थे। दूसरे जस्टिस जीसी हिल्टन और तीसरे थे जस्टिस सैयद आगा हैदर। कोल्डस्ट्रीम और हिल्टन दोनों आईसीएस थे, जबकि जस्टिस आगा हैदर बैरिस्टर थे। दोस्तों, उन दिनों आईसीएस और पीसीएस भी जज बन जाया करते थे और ऐसे जज ज्यादातर सरकार के पिट्ठू होते थे। इस मुकदमे में भी आगे चलकर यही सिद्ध होने वाला था। 5 मई 1930 को लाहौर के पुंछ हाउस में ट्रिब्यूनल के सामने सुनवाई शुरू होती है। सरकार की ओर से तीन वकील खड़े थे, कार्डन नॉड, कलंदर अली खान और गोपाल लाल। भगत सिंह और बाकी सारे सत्रह अभियुक्त सभी हाजिर थे। उन्होंने इनकलाब जिंदाबाद और साम्राज्यवाद मुर्दाबाद के नारों के साथ अदालत में प्रवेश किया और उसके बाद एक देशभक्ति का गीत गाया। एक अभियुक्त जिसका नाम प्रोसीडिंग्स में नहीं बताया गया है, उसने कहा कि इस ट्रिब्यूनल का गठन असंवैधानिक है, इसलिए कार्रवाई को 15 दिन के लिए स्थगित कर दिया जाए ताकि वे लोग इसके संबंध में अपने तर्क तैयार कर सकें। लेकिन ये मांग खारिज कर दी गई। कुछ देर बाद जितेंद्र नाथ सान्याल खड़े होते हैं और वे अपने महावीर सिंह, बटुकेश्वर दत्त, गया प्रसाद और कुंदन लाल की ओर से एक बयान पढ़ने लगते हैं। अदालत ने उस बयान को ब्रिटिश सरकार के लिए आपत्तिजनक मानते हुए बीच में ही रोक दिया। फिर कुछ मामूली गवाहों के बयान होते हैं और उसके बाद बारी आती है अप्रूवर जयगोपाल की। वो कायर एक के बाद एक सारे राज खोलता चला जाता है। शाम को अदालत स्थगित होने तक उसकी गवाही खत्म नहीं हो पाती। अगले दिन 6 मई को अदालत की कार्रवाई फिर शुरू होती है।
अदालत ने अभियुक्तों से पूछा, क्या वे सरकारी खर्चे पर वकील की सेवाएँ लेना चाहेंगे? इस पर भगत सिंह सहित नौ अभियुक्तों ने मना कर दिया। पाँच ने इस प्रश्न का उत्तर देने से ही मना कर दिया। अजय घोष, किशोरी लाल, देशराज और प्रेम दत्त ने सहमति दी, पर कहा कि वकील का नाम वे भगत सिंह के पिता सरदार किशन सिंह से सलाह करने के बाद ही बताएँगे। भगत सिंह ने कहा कि वे अपने बचाव के लिए कोई वकील नहीं लेंगे, लेकिन कानूनी सलाहकार ज़रूर रखना चाहेंगे, जो अदालत में बैठकर कार्रवाई को देखे और ज़रूरी मुद्दों पर उन्हें सलाह दे सके। यह कानूनी सलाहकार ना तो अदालत को संबोधित करेगा और ना ही सरकार के गवाहों से बहस करेगा। दोस्तों, स्पष्ट है कि भगत सिंह मुकदमे को अपने बचाव के लिए नहीं, बल्कि क्रांति के मंच की तरह इस्तेमाल कर रहे थे। कानूनी सलाहकार के लिए उन्होंने बैरिस्टर दूनी चंद का नाम सुझाया, जो मान लिया गया। मजेदार बात यह है कि स्पेशल मैजिस्ट्रेट की अदालत में जब भगत सिंह यही बात कह रहे थे तो ना सरकारी वकील कार्डन नॉड माने थे और ना ही मैजिस्ट्रेट। लेकिन यहाँ कार्डन नॉड भी तैयार थे और ट्रिब्यूनल भी। इसके बाद जयगोपाल की गवाही आगे शुरू होती है और शाम तक जारी रहती है। अगले दिन यानी सात मई को सुनवाई फिर शुरू होती है। उस दिन सरकारी खर्चे पर बैरिस्टर अमरदास को अजय घोष, किशोरी लाल और देशराज के लिए तथा बलजीत सिंह को प्रेम दत्त के वकील के रूप में नियुक्त किया गया। एक दिन की फीस थी पचास रुपए प्रति अभियुक्त, यानी अमरदास को 150 रुपए और बलजीत सिंह को कुल पचास रुपए प्रतिदिन। इसके बाद जयगोपाल का बयान आगे शुरू होता है और उस दिन भी पूरा नहीं हो पाता। आठ मई को भी उसका बयान चलता रहता है। उसने Saunders murder, Punjab national bank में डाके की कोशिश, सुखदेव की गिरफ्तारी, रावलपिंडी आर्य समाज तथा फिरोजपुर की घटनाओं सहित पंजाब में पार्टी की गतिविधियों के बारे में जितना पता था उससे भी अधिक बताया। सांडर्स मर्डर में तो वो खुद शामिल था, लिहाजा उसे सब पता ही था। इसके अलावा भी उसने कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ अदालत को दी। इसमें उसने झूठ का तड़का भी खूब लगाया था। दोस्तों, स्पेशल ट्रिब्यूनल में चले मुकदमे की प्रोसीडिंग्स की एक कॉपी जो सजा सुना दिए जाने के बाद सुखदेव के पास थी, उस पर सुखदेव ने अपने हाथ से पन्नों के मार्जिन वाली जगह पर कई महत्वपूर्ण नोट्स लिखे थे। ये कॉपी आज नेशनल आर्काइव्स में उपलब्ध है और उस मुकदमे के संदर्भ में बेशकीमती दस्तावेज है। जय गोपाल के दिए लंबे बयान पर भी उन्होंने कई जगह टिप्पणी की है।
उसके बयान के कई हिस्सों को SUKHDEV ने झूठ बताया है। यहाँ यह भी समझ लेना चाहिए कि उस स्टेज पर SUKHDEV को जयगोपाल के बयान को झूठा बताने से कोई लाभ नहीं होने वाला था, क्योंकि सजा तो पहले सुनाई जा चुकी थी। हाँ, जयगोपाल को जरूर बयान देते समय झूठ बोलने से फायदा होने वाला था। भगत सिंह को फांसी दिलवाने में अंग्रेजों की मदद करने के लिए उसे ना केवल खुद की रिहाई मिली थी, बल्कि इनाम स्वरूप बीस हजार रुपए नकद भी मिले थे। सोचिए, उस जमाने में जब किसी प्रसिद्ध वकील को एक दिन के लिए सिर्फ पचास रुपए मिलते थे, तब बीस हजार रुपए की कीमत क्या होगी? दोस्तों, 17 दिसंबर 1928 को लाहौर में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस के ठीक सामने assistant superintendent of police JP Saunders का वध किया गया था। योजना थी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस स्कॉट को मारने की, लेकिन जयगोपाल ने सांडर्स को ही स्कॉट समझकर इशारा कर दिया था और RAJGURU ने उस पर गोली चला दी थी। उस घटना का पूरा ब्यौरा इस वीडियो श्रृंखला के भाग दो में आपने देखा होगा। यदि वो वीडियो नहीं देख पाए हैं तो जरूर देखिए, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। जयगोपाल ने अपने बयान में 17 दिसंबर 1928 को हुए सांडर्स मर्डर के बारे में बहुत विस्तार से बताया। मसलन कौन-कौन शामिल थे, कितने बजे वहां पहुंचे, किस तरह पहुंचे, किसने क्या कपड़े पहने थे, किसके पास कौन से हथियार थे, कौन किस पोजीशन पर खड़ा था, किसने गोली चलाई, किसने पीछा किया, कैसे वहां से भागे, आदि आदि। जयगोपाल ने बयान दिया कि वह साहब जिसे मैंने स्कॉट समझा था वो मोटरसाइकिल पर सवार होकर पुलिस दफ्तर से चल पड़ा। मोटरसाइकिल की गति धीमी थी। दोस्तों, क्रांतिकारी दल में सभी सदस्यों के अलग-अलग नाम रखे गए थे और बहुत से सदस्यों को दूसरे सदस्यों के असली नाम का पता तक नहीं था। RAJGURU के भी ऐसे ही कई नाम थे, जिनमें एक नाम था एम। जयगोपाल ने कहा कि मैं और एम बिल्कुल नजदीक खड़े थे। मैंने एम को इशारा किया कि साहब आ रहे हैं। एम अपना पिस्तौल जेब से बाहर निकालकर उस ओर बढ़ा। मैं सड़क के मोड़ पर आ गया। जिस समय मोटरसाइकिल एम के पास पहुंची, उसने फायर कर दिया। साहब को गोली लगी, वह एक ओर गिर गया। फायर होते ही भगत सिंह भागता भागता आया और साहब पर कई फायर कर दिए।
दोस्तों, सुखदेव ने अपने नोट्स में यहाँ लिखा है कि भगत सिंह को पहली गोली चलानी थी, एम को भगत सिंह की सुरक्षा के लिए भेजा गया था। पंडित जी ने दोनों की सुरक्षा करनी थी, पंडित जी यानी चंद्रशेखर आजाद। जब भगत सिंह को पता चला कि साहब स्कॉट नहीं है, ये बताने के लिए वे पंडित जी की तरफ मुड़े। उसी समय एम ने गोली चला दी जो उसे नहीं चलानी चाहिए थी। उसने स्कॉट को कभी नहीं देखा था। तब भगत सिंह को कर्तव्यवश गलत व्यक्ति पर गोली चलानी पड़ी। इस तरह सांडर्स के कत्ल की घटना घटी, ऐसा सुखदेव ने लिखा है। इससे पता चलता है कि पहले तो गलती की जयगोपाल ने, जिसे स्कॉट की निगरानी रखने के लिए कई दिन पहले से लगा रखा था। उसने सांडर्स को पहचानने में चूक की। स्कॉट की उम्र सांडर्स से कहीं ज्यादा थी और वो कार से आता था जिसका नंबर था 6728, जबकि सांडर्स मोटरसाइकिल पर सवार था। दूसरी गलती की RAJGURU ने, वे भूल गए कि उनका काम भगत सिंह को सुरक्षा देना था, ना कि स्कॉट या सांडर्स पर गोली चलाना। उनके जोश ने उस पल के लिए शायद होश छीन लिए थे और सांडर्स निशाना बन गया। हां, यह बात भी सही है कि सांडर्स भी दूध का धुला हुआ नहीं था। उसने स्कॉट के आदेश पर अपने हाथों से लाला लाजपत राय पर लाठियां बरसाई थी। लेकिन भगत सिंह और उनके साथी सांडर्स को मारने नहीं गए थे, स्कॉट को मारने गए थे और उसी का नाम पर्चों पर छापा गया था, जिसे बाद में काटकर सांडर्स किया गया। भगत सिंह सांडर्स पर गोली नहीं चलाना चाहते थे, जैसा खुद सुखदेव ने लिखा है। परंतु RAJGURU द्वारा पहली गोली चलाए जाने के बाद मजबूरी में उन्हें भी काम पूरा करने के लिए गोलियां चलानी पड़ी। 8 मई 1930 को भी जयगोपाल का बयान पूरा नहीं हो पाया था और फिर अदालत 12 मई तक के लिए स्थगित कर दी गई। 12 मई को स्पेशल ट्रिब्यूनल की अदालत में एक बहुत बड़ी घटना घट गई। उसके बाद इस मुकदमे का रुख ही बदल गया, लेकिन उसकी बात आज नहीं करेंगे, अगले शनिवार शाम 5 बजे। तब तक के लिए लेते हैं एक अल्प विराम। आशा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। निवेदन यह है कि इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि मां भारती की वंदना घर घर पहुंचे। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। और अपने सुझाव, अपने प्रश्न कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर भेजिए। जय हिंद, जय Bharat.